आपके मम्मी के हाथों जैसा फेवरेट खाना बनाने के लिए आज हम ऐसा कुकिंग रोबोट आटोमैटिक मील मेकर लेकर आए हैं कि जो स्वाद आपको अपने मम्मी के हाथों से बनाएगे खाने में मिलता था सेम वही स्वाद आपको इस मसीन से भी मिल पाएगा आप सुसरे होंगे ये कैसे पॉसिबल है ये तो होई नहीं सकता हमारे मम्मी जैसा स्वाद इंपॉसिबल देखिए आपकी बात कुछ हद तक सही है लेकिन हम उनके कुकिंग स्टाइल को तो कॉपी कर सकते हैं और इसी टेकनलोजी पर बेस्ट है ये स्मार्ट आटोमेटिक मिल मेकर सुरुआती मुझे भी देखकर ऐसा ही लगा था लेकिन इसके एडवांस टेकनलोजी के साथ किये गए माइन ब्लोइंग कुकिंग को देखकर मुझे भी यकीन हो गया कि भाई साब कहीं न कहीं वो स्वाद पॉसिबल हो सकता है इसमें आपको वाई फाई ब्लूटूथ कनेक्शन का फीचर मिलता है जिससे कि आप अपने मुबाईल एप और वेपसाइट के थ्रू बुकिंग करके मसीन कंट्रूल कर सकते हैं वाईस कंट्रूल का भी आपसन मिलता है तो जब भी आप बोलेंगे कुक मटर पनीर फॉर मी सो आपके लिए गर्मा गरम मटर पनीर बनना स्टार्ट हो जाएगा और सिर्फ इतना ही नहीं जब भी आप आप आफिस से घर लोटें तो चलते ही मोबाईल अप से कुकिंग स्टार्ट कर दीजिया और आपके घर पहुंचते पहुंचते एकदम गर्मा अगरम आपका फेवरिट खाना तयार हो जाएगा है नमज़ेदार चीज इसलिए तो आपके लिए स्पिसली डोड कर लाए है वैसे आज के डिट में हर एक बिज़े इंसान के लिए सबसे मुश्किल काम होता है ऑफिस टाइम पर पहुंचना घर से ऑफिस के चक्कर लगाने में ही आधी जिन्दिगी निकल जाती है और ऐसे में रोजाना तीन टाइम के लिए से पैसा निकालने के चक्कर में पता ही नहीं चलता कब दुपहर हुई कब साम इसलिए आपके लिए तो ये मुश्किन एकदम यूसफुल होने वाली है जो बस कुछी मिनट में आपका फेवरेट डिस बना कर रेडी कर देगी ये आपके उन दोस्तों की तरह नहीं है जो बस दो मिनट में मैगी बना कर अपने आपको सब बोलने लगते हैं ये आपके लिए भिंडी फ्राई, सामर दाल दड़का, बटर पनीर, कड़ाई पनीर, छोला, आलू, जीरा, आलू, सिम्रा मिर्च हाँ जैसे एक हजार से भी अधिक रस्पी बना सकती है, जी है विलकुल एक हजार से भी अधिक रस्पी यानि कि अब आपको अपना मन पसंद खाना खाने के लिए ना तो मम्मी ये फिर वाइफ को परसान करने की ज़रूरत है और ना ही रोजाना तीन घंटे देने की जरूरत है क्योंकि कई बार हमें दूसरों के हाथ का बना हुआ खाना पसंद नहीं आता और यहां तक कि मैं भी अपने मम्मी के हाथ से बनाये गए दाल में तड़का खुदी लगाता हूँ आप चाहें तो मेरे मम्मी से पूछ लीजेगा और आप तो मेरे बड़े भाई हैं तो मेरे ज़्यादा प्राब्लम तो आपको होगी लेकिन इसी के समधान के लिए ही तो यह मुष्यम बनाई गई है जिस तरीके से आप तड़का लगाते हैं इस मसीन में प्रोग्राम कर दीजिए उसके बास सालों साल तक सेम उसी स्वाद का आप मज़ा ले सकते हैं तो कैसा लगा यह सांदर फीचर अब आपके माइन में आ रहा होगा कि सुभम भाई मन में लड़ू बहुत फूड गया अब बस बनायके खिला ही दो तो चलिए इसमें आपको आठ में कमपार्टमेंट मिलते हैं और साथ ही में साथ स्वाइस कमपार्टमेंट मिलते हैं तो भाईया आठ कमपार्टमेंट दिये गया हैं अपनी हिसाब से आपको जो भी खाना हो इसमें लोड कर लीजिएगा अभी देखिए इसके एक कमपार्टमेंट में गाजा डाल रहे हैं और इसके जो बगल के कमपार्टमेंट हैं इसमें हम मटर वगरा फिल करेंगे अब इसमें आप अलग अलग मिर्च मसाला जीरा वगरा डाल दीजे अभी खाना बनाने के लिए आपको कुछ नहीं करना है इसमें 500 से भी रेस्पी पहले से इंस्टाल है तो आप जो कुछ खाना चाहते हैं बस उसे सिलेट कर देंगे तो आपके लिए कुकिंग स्टार्ट हो ज छुट्टी और हर दिन का चैन ले जाती है पर साम को बना बनाया खाना तो मिल जाता है लेकिन आज गल के बाई तो मन से खाना बनाती ही है किसी दिन ओएल अधिक हो गया, तो किसी दिन मसाला दिक हो गया, अब इंसान करे भी तो करे क्या, विचारा थका हारा आया, जो रुखा सुखा बिल गया, बस खायके सो गया लेकिन इसमें आपको वो टेस्ट मिलेगा जो इसपसली आपको चाहिए इसमें 8 हिंच का टच स्क्रीन डिस्पले दिया गया है जिससे कि आप OneTouch में ही ये सभी तरह का डिस्ट त्यार कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो अपने फोन से भी कंट्रोल कर सकते हैं क्योंकि इसमें एप कभी सिस्टम दिया जाता है आप अपने मवाईल से ही कोई भी रिस्पी सिलेट करके कुकिंग कर सकते हैं अब जैसा कि मैंने आपको कहा कि 500 से भी अधिक रिस्पी पहले से ही प्रोग्राम है इसके अलाबे दिया आप कुस कस्टमाइज करना चाहते हैं अपने कोडिंग मसाला वगरा डिक करना चाहते हैं तो कस्टमाइज करने का भी आपसन दिया जाता है आप कस्टमाइज करके अपने हिसाब से भी रिस्पी बना सकते हैं तो चलिए ओके करते हैं और अभी आप देखिए मशीन में कुकिंग स्टार्ट हो गई है यह मशीन बिलकुल आटोमेटिक तरीके से आलू, मटर, गाजर, मिर्च, मसाले वगेरा नीचे बावल में भेज रही है किस टाइम पर कौन से इंग्रेडिन डालना है ये रेस्पी में पहले से ही प्रोग्राम है या फिर आप चाहें तो अपने कॉर्डिंग भी सेट कर सकते हैं कि आप आलू को अधिक फ्राई करना चाहते हैं या फिर कम फ्राई करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप देखिए, मशेन बिल्कुल अच्छे से आलू मटर की सबजी बना रही है। इसे पकाने के लिए नीचे इंडेक्सन लगा हुआ है, तो काफी अच्छे तरीके से खाना बन जाता है, जिस तरीके से आपने इंडेक्सन में बनाया होगा। और पकाते समय इसको चलाना भी जरूरी है, तो इसमें एक मिक्सिंग प्लेट लगी हुई है, जो लगातार मिर्च मसाले आलू बेगरा मिक्स करती रहती है। और सिर्फ क्लॉग वाइज में नहीं, एंटी क्लॉग वाइज में भी मिक्स करती है, तो क्वालिटी आपको जबर्जस मिलने वाली है। अभी देखिए, गर्मा गरम आलू मटर की सबजी बन रही है, और बस कुछी मिनट में बन कर एकदम से रेडी हो जाएगी। अभी मैंने बोला था कि मा के हाथ का स्वाद मिलेगा, वो कैसे, देखिए, आपके ममी जिस तरीके से आलू मटर की सबजी, भिंडी फ्राई, मटर पनीर, इसके लावा आप जो भी पसंद हो आपको, उनसे आप पोच लीजिए, कितने क्वानिटी में और किस टाइम पर डा इसकी एक सबसे बड़ी खासित यही है, कि जो लोग अपने स्टडी या फिर आफिस वर करने के लिए घर से बहुत दूर रह रहे हैं, और उन्हें अगर अपने मम्मी के हाथ का बनाया गया खाना याद आ गया, तो पूरवे दुनिया में कहीं भी सेम उसी स्वाद का मज़ बहुत पसंद है, तो बस इसके कमपाटमेंट में आप प्याज, मिर्च, मसाला, भिंडी, आलू बगर डाल दीचे, और उसके बाद तो आप जानी रहे हैं, इस मसीन को चार मॉडल में डिजाइन किया गया है, G4, G2, I4, I2, G4 मॉडल चार लोगों की फैमली के लिए, जिस आपकी रिक्वार्मेंट हो, अपने एकॉर्डिंग भाई साब मशीन ले सकते हैं, सभी इंग्रिडेंट लोड करने के बाद भिंडी फ्राई सिलेट कर दीजिए, और अभी आप देखिए, कुकिंग स्टार्ट हो गई है, और बस कुछी मिनट लगेगा आपका पसंदिदा भिंडी फ्राई तयार होने में, सबसे बहतरीन चीज यही है, कि आपको जिसके भी हाथ का खाना पसंदो, बस उससे आप रेस्पी पोच लीजिए, और प्रोग्राम करने के बाद आप जिंदगी भर सेम उसी स्वाद का मज़ा उठा सकते हैं, और दूर रहकर यदि मम्मी क आपके हाथ का बनाया गया खाना मिल जाया है, तो भाई सहाब, जीवन का असली सुक मिल जाता है, बताए मिलता है कि नहीं मिलता है, इसे है आपकी पॉकर फ्रेंडली बनाने के लिए और भी बैतरीम बनाया जा रहा है, नीचे डिस्क्रिप्सन में आपको इनका ओफिसियल विपसाइट लिंक मिल जायेगा, जब आप उस पे क्लिक करेंगे, तो आप डारेक्टली इनके ओफिसियल विपसाइट पे पहुँच जाएंगे, यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको अपना फर्स्ट नेम डालना है, यहाँ पे आप अपना नाम, कंपनी नेम ऑप्सनल ह कीजिए, या फिर आप जहां से भी हो, देन उसके बाद आपको अपना स्टेट सिलेक्ट करना है, उसके बाद अपना पिन कोड, पिन कोड के बाद आपको डालना है भाई साब अपना, कंप्लीट अड्रेस, और यहाँ डालने के बाद बाकी जो पेमेंट बगेरा है, आपको अपने मम्मी के हाथ का बनाया गया खाना खाना है, तो आप इस मसीन को ओर्डर कर सकते हैं, और बाकी आप तो जानते ही हैं, कि निवटेक इंडिया ही सिर्फ एक अचा चानल है, जहां पर आपको फूड मसीन से रिलेटेड हर तरह की मसीन्स मिल जाती है, तो यहाँ ले लिया जाए स्वाद, अपने मम्मी के हाथ का बनाया गया खाने का अरे स्वारी, आटोमैटिक मिल मेकर के बनाया गया खाने का, अपना टाइम देने के लिए बहुत बहुत धन्नवाद